अलो एब्रिवन आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है साहिवाबब एडुटेक चानल पे कैसे हम सब भी लो डियर आप सभी की जानकारी के लिए आपको बता देती हूँ कि साहिवाबब एडुटेक का प्ले स्टोर पर अप्लिकेशन अप्लब्द हो चुका है अगर आप न स्क्रीन पे दिख रहा है इस नंबर वाट्साइब कर सकते हो आप चाहू तो डियर हमें हमारे टेलिगराम चानल में भी जोइन कर सकते हो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो आप सभी के डिमांड पर कुछ ऐसे टॉपिक्स के साथ मैंने व करें जैसे कि आप लोगों में से मैं बता दूँ जैसे बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिनको हमने कही बार देखा जैसे कि हमारा जो लास्ट क्लास का टॉपिक था वो हैड़े टू का था कई बार सुनाएं के हैज हैड़े टू होता है कई बार सुनाएं कि हैव हैड टू होता है लेकिन क्या हमको exact इसका use पता है कि कहां पर हम इसको use करते हैं किस तरीके से use करते हैं तो dear attention की कोई बात नहीं है इसी जानकारी के साथ इस वीडियो को मैं लिकर आए हूँ आप लोग के लिए क्यों चल्वी start करते हैं सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहते हूँ dear कि has और have जो होता है वो हमेशा present की तरफ इशारा करता है कल की class में मैंने आपको head, head to के बारे में बताया था जिसका जो समापन हुआ था sentence का वो था पर हुआ था आज मैं आपको has, have के सांथ head to का use बता रहे हूँ जिसका समापन है पर हुआ ठीक है किस तरीके से इसका sound आएगा करना ही है बताना ही है यानि कि simply आपको यह ध्यान रखना है कि ना ही है यह शब्द आपको कहीं भी अगर दिखता है कहीं भी आप अगर use कर रहे हो बोल रहे है तो आप वहाँ पे has, have plus head to का use कर सकते है यह ना negative वाला नहीं है आप सोचो के negative वाला ना हो नहीं यह है यह है dear कि मुझे जाना ही है मुझे करना ही है हम लोग को सफाई करनी है हमें काड़ी खरीदनी है हमें उनके सांथ लड़ना ही है हमें नई काम की शुरुआत करनी है तो जहां भी ना है नी है आएंगे अपन हम हाँ पे has, have के सांथ head to लगाने ठीक है जैसे कि has, have के सांथ head to लगता है dear उसी प्रकार से got to का use भी करते है मैंने अलग से वीडियो ना बनाते हुए इसी में आपको बता दिया है कि head to और got to का use एकडम सेम रहता है आप head to के sentence making कर सकते हो but make sure my dear कि भले ही picture में has या have भले ही क्यों ना हो लेकिन verb की अपन को first form लगानी है जैसे कि आप लोग जानते हो कि almost has have head के सांथ verb की third form लगती लेकिन नहीं dear जब भी head to के सांथ use करोगे तो verb की first form लगाना ओके जैसे कि I have head to देखो I क्या है I subject है I के सांथ क्या लग देखो मुझे English सीखनी ही है आगया ना ना ही है आगया उसी प्रकार I have had to talk to them मुझे उनसे बात करनी ही है they have had to buy new house उन्हें नया घर खरीदना ही है they have had to clean their rooms उन्हें अपने rooms को साफ करना ही है ठीक है अब आप जितने चाहूं उतने sentence बना लो बस make sure कि last में इस तरह के शब्दों से वो sentence कत्म होना चाहिए ठीक है जितने चाहूं sentence बना लो किसी sentence को बनाने में problem आती है तो comment box में comment करके उससे पूछ देना ठीक है अगली slide पर जाने के पहले मैं आपको यहीं पर एक और चीज़ बताते हूं अब भही मुझे अंग्रेजी सीखनी ही नहीं है नहीं मुझे बिलकुल नहीं सीखनी मैं तो हिंदी में खुश हूं मुझे English सीखनी ही नहीं है कोई problem नहीं dear one two और यह आपका third तीसे नमबर पे नॉट लगा देना एक दो तीन I have not had to learn English मुझे English सीखनी ही नहीं है I have not had to talk to them मुझे उन से बात करनी ही नहीं मुझे इंके साथ खेलना ही नहीं मुझे उनके साथ partnership करनी ही नहीं मुझे नए घर खरीदना ही नहीं है उन्हें अपना कमरा साफ करना ह ही नहीं है ठीक है 되어 तीस्रे नमपर पे 1 2 3 तीस्रे नमपर पर नौफ लगा जाना क्या अंगर्जी किया मुझे इंगरीदी सीख नहीं है और कि सिक्क्राब भाक्राइब को सब आगे ले आना बागी सारा कुछ आप ऐसा की वैसार रुखो जैसे की I have had to learn English मुझे English सीख नहीं है क्या मुझे English सीख नहीं है तो मैं इस have को हटा के आगे लगा दूगी पीछे question mark लगा दूगी Have I had to learn English ओके ये वल has a have को आगे लेकर आएंगे तो ये बन जाएगा आपका intuitive देखो मैंने negative भी बना दिया है ये sentence को negative आप भी कोशिश करो प्रेक्टिस करो कभी आपको उगर दिखते हैं तो बिलकुल इनको error मत मानना कि have भी आगे, had भी आगे dear ये error नहीं होते है जब भी has, have के सांद head to या head के सांद head to मिलता है तो वो इस तरह का sense देते हैं मैंने देखा है कि error वाले questions में ये सांद में आ जाते हैं कई सारे learners confusion के कारण उसको error बता देते हैं जब कि dear error नहीं होता है वो और इस तरह का sentence भी अगर आपको को नहीं दिख जाता है तो आप उसे error नहीं कहिएगा आपको अब इस class के बाद ही पता चल गया है कि किस प्रकार हम head to या head के सांथ head to का use करते हैं क्या sense निकलता है work का कौन सा formless होता है और किस तरह की आवाज ये लोग करते हैं मुझे उमीद है कि आपको ये lectures पसंद आ रहे होंगे ऐसी कई सारी videos upcoming है आप लोग के लिए बहुत सारे जानकारी में लेकर आने वाली है उसलिए रोज चानल पर जैसी वीडियो आया करें तुरन देखा करो चैनल को अगर subscribe नहीं किया तो चल दीसे subscribe कर लिजिए बैल आइकन को प्रेस भी कर दीजिए ताकि notification आपको तुरन बचार okay keep learning keep sharing thank you so much guys thanks for watching